Hello Friends, मेरा नाम है Sandy और आप देख रहे हैं GYAAN VIGYAAN। दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिटेल में कंपेयर करेंगे भारत के तीसरे सबसे बड़े सरकारी बैंक bank of baroda के सेविंग्स अकाउंट और भारत के छठे सबसे बड़े सरकारी बैंक bank of india के सेविंग्स अकाउंट को, जिससे आप ये तय कर सकें कि आपको खाता कहाँ खुलवाना चाहिए और कौन सा अकाउंट बेटर है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आइए दोनों बैंक्स के सेविंग्स अकाउंट को डिटेल में जानते हैं इस चार्ट में। BOB में सेविंग्स अकाउंट का नाम है बड़ौदा एडवांटेज सेविंग्स अकाउंट और bank of india में सेविंग्स अकाउंट का नाम है सेविंग्स बैंक ऑर्डिनरी अकाउंट। ये दोनों ही अकाउंट इन बैंकों के नॉर्मल सेविंग्स अकाउंट हैं। अब दोस्तों, नॉर्मल सेविंग अकाउंट का मतलब ये है कि अगर आप जाते हैं बैंक में और आप कहते हैं कि मुझे एक बचत खाता खुलवाना है, तो बैंक वाले आपके यही अकाउंट खोलेंगे। bank of baroda में आपका बड़ौदा एडवांटेज सेविंग अकाउंट खुलेगा और bank of india में आपका सेविंग्स बैंक ऑर्डिनरी अकाउंट खुलेगा। यानी कि अगर आपने किसी स्पेशली किसी अकाउंट का नाम नहीं लिया, जो कुछ अलग तरीके का अकाउंट उनके यहाँ होगा, अगर आप नाम नहीं लेंगे तो आपका नॉर्मल अकाउंट ही खुलता है और वो ये अकाउंट है। जो charges मैं यहाँ बताऊँगा उन पर जीएसटी अलग से लगेगा, जो कि 18% है। BOB में ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों ही मोड से सेल्फ या जॉइंटली अकाउंट खोलने की फैसिलिटी है, लेकिन bank of india में अकाउंट सिर्फ ऑफलाइन मोड से सेल्फ या जॉइंटली खुलता है। अभी यहाँ पर ऑनलाइन की फैसिलिटी उतनी अच्छी शुरू नहीं हुई है। BOB में रूरल ब्रांचेज में अकाउंट पाँच सौ रुपये से, सेमी अर्बन ब्रांच में एक हज़ार रुपये से और अर्बन ब्रांच में दो हज़ार रुपये से खुलता है। वहीं bank of india में किसी भी लोकेशन पर अगर चेकबुक के साथ अकाउंट खुलवाते हैं तो पाँच सौ रुपये, नहीं तो सौ रुपये से अकाउंट खुलेगा। यही इनके मिनिमम बैलेंस है। दोनों ही बैंक्स में ओपनिंग बैलेंस को क्वार्टरली मेंटेन रखना होगा, नहीं तो चार्ज लगता है, जिसे नॉन मेंटेनेंस चार्ज कहते हैं। bank of baroda में बैलेंस मेंटेन ना करने का चार्ज एक सौ पच्चीस रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये तक है, जो ब्रांचेस की लोकेशन जैसे रूरल, सेमी अर्बन, अर्बन के ऊपर डिपेंड करता है। रूरल में कम होगा, अर्बन में ज़्यादा होगा। bank of india में बैलेंस मेंटेन ना करने का चार्ज सौ रुपये से लेकर दो सौ रुपये तक है, जो कि ब्रांचेस की लोकेशन पे डिपेंड करता है, रूरल, सेमी अर्बन और अर्बन। BOB के सेविंग्स अकाउंट में बैलेंस पर 2.75% पर एनम का इंटरेस्ट है, लेकिन bank of india में savings account interest 2.90 per annum है। BOB में 30 चेक लीव्स फ्री मिलती हैं हर साल। ये फ्री चेक लीव्स खत्म होने के बाद अगर एवरेज क्वार्टरली बैलेंस दो लाख रुपए से कम है तो पाँच रुपए पर चेक लीव चार्ज लगेगा, नहीं तो कोई चार्ज नहीं लगेगा। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको नई चेक्स मिल जाएंगी। BOI में एक चेकबुक 25 लीव्स की फ्री मिलती है हर साल और फ्री चेकबुक खत्म होने के बाद चार रुपए पर चेक लीव का चार्ज लगता है। BOB में आप चेक से कितना भी अमाउंट निकाल सकते हैं, लेकिन विड्रॉल स्लिप से सिर्फ पच्चीस हज़ार रुपये निकाल सकते हैं एक दिन में।
BOB होम ब्रांच में एडीसी ट्रांजैक्शंस जैसे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या कैश डिस्पेंसर के द्वारा जो ट्रांजैक्शन किए गए होंगे कैश के, तो उनको छोड़कर कैश डिपॉजिट के टोटल पाँच ट्रांजैक्शंस फ्री अलाउड हैं पर मंथ, जिसको पार करने पर चालीस रुपये से पचास रुपये तक पर ट्रांजैक्शन का चार्ज लगता है, जो ब्रांच की लोकेशन पर डिपेंड करता है, यानी कि रूरल में ये कम है और अर्बन में ये ज़्यादा होगा। BOI होम ब्रांच में एडीसी ट्रांजैक्शंस जैसे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या कैश डिस्पेंसर के द्वारा किए गए ट्रांजैक्शंस को छोड़कर कैश डिपॉजिट के टोटल पाँच ट्रांजैक्शंस फ्री अलाउड हैं पर मंथ, जिसको पार करने पर पचास रुपये पर ट्रांजैक्शन का चार्ज लगता है किसी भी लोकेशन वाली ब्रांच पर। BOB में एटीएम कार्ड फ्री है, लेकिन अगर डेबिट कार्ड लेंगे तो वो चार्जेबल है, जिसमें रेगुलर डेबिट कार्ड इशुएंस का एक सौ पचास रुपये और एनुअल मेंटेनेंस चार्ज का एक सौ पचास रुपये कटता है। कार्ड महंगा लेने पर charges भी बढ़ जाते हैं, इसलिए जितना सस्ता कार्ड उतना ही कम चार्ज, जितना महंगा कार्ड उतना ही charges ज़्यादा होंगे। BOI में डेबिट कार्ड इशुएंस फ्री है, जिसमें क्लासिक डेबिट कार्ड का एनुअल मेंटेनेंस चार्ज एक सौ पचास रुपये से दो सौ रुपये कटता है। ये चार्ज दूसरे साल से कटेगा, जो कि कार्ड के अकॉर्डिंग होगा। नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग की सुविधा कस्टमर को हर जगह फ्री मिलेगी। नेफ्ट, आरटीजीएस, आईएमपीएस जैसी सुविधाएं दोनों बैंक में हैं और बैंक के अकॉर्डिंग अमाउंट पर चार्जेबल है। BOB में फर्स्ट नॉमिनेशन में कोई चार्ज नहीं है, पर सब्सिक्वेंट में सौ रुपये चार्ज लगेगा। यानी कि अगर आप नॉमिनेशन आपने एक बार करवा लिया तो वो तो फ्री रहेगा, लेकिन फिर बाद में आपने उसमें बदलाव किया, किसी और का नाम ऐड किया, तो उसमें हर ओकेजन पे सौ रुपये चार्ज लगेगा। जितनी बार आप ऐड करेंगे उतनी बार सौ रुपये चार्ज लगेगा, सिर्फ पहली बार फ्री है। BOI में नॉमिनेशन की सुविधा फ्री है, फिलहाल उसमें ऐसा कोई चार्ज नहीं है। BOB और BOI दोनों ही बैंक में पहले चौदह दिनों में अगर आप खाता बंद कर देते हैं, खुलने के चौदह दिनों में पहले ही आप खाता बंद कर देंगे तो कोई चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन खाता खुलने के पंद्रहवें दिन से एक साल के बीच में अगर आप खाता बंद करते हैं तो BOB की रूरल ब्रांच में खाता है तो दो सौ पचहत्तर रुपये, अर्बन ब्रांच में खाता है तो तीन सौ रुपये चार्ज लगता है। वहीं bank of india में तीन सौ पचास रुपये चार्ज लगता है, किसी भी ब्रांच में खाता हो, हर ब्रांच में सेम अमाउंट है। वहीं अगर एक साल के बाद आप खाता बंद करेंगे तो दोनों ही बैंक में कोई चार्ज नहीं लगेगा, बल्कि एक साल के बाद खाता बंद करने पर किसी भी बैंक में कोई चार्ज नहीं लगता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आज के वीडियो में आपने जाना BOB और bank of india के सेविंग्स अकाउंट के फीचर्स के बारे में। उम्मीद करता हूं कि आपको आज का मेरा ये वीडियो अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर आपका इससे संबंधित कोई भी सवाल है तो मुझसे comment करके पूछें, मैं जवाब जरूर दूंगा। और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल GYAAN VIGYAAN को, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और ऑल पर क्लिक कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाता रहता हूँ। Thanks for watching.